हेलो बच्चों, तो आज हम क्लास टेंथ का chapter number one chemical reaction and equation इसको पढ़ने वाले हैं। और इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि इसका जो वेटेज है वो तीन मार्क्स का क्वेश्चन का है, यानी इसमें से आपको तीन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हम वही तीन मार्क्स के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है write difference between endothermic and exothermic reaction. यानी आपको दो टाइप की रिएक्शन बोली गई है, एक होती है Endothermic और एक होती है आपकी Exothermic रिएक्शन। ठीक है, endothermic reaction and exothermic reaction. सबसे पहली चीज़ है कि दोनों रिएक्शन में डिफरेंस क्या होता है वो आपको समझना है। ठीक है, तो आप यहाँ देखो क्या लिखा है, reaction in which energy is absorb, यानी ऐसी रिएक्शन जिसमें एनर्जी क्या होती है, अब्सॉर्ब होती है, उसको हम क्या कहते हैं, Endothermic रिएक्शन। ठीक है, दूसरा अगर आप देखो Exothermic रिएक्शन में क्या लिखा है, reaction in which energy is released, यानी ऐसी रिएक्शन जहां पर एनर्जी क्या हो रही है, रिलीज हो रही है, उसे हम क्या कहेंगे, Exothermic रिएक्शन। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई आपको। अब इसके आगे अगर हम देखें बच्चों तो यहाँ पर क्या बोला है कि जो एनर्जी अब्जॉर्ब होगी वो किस फॉर्म में होगी, either in the form of heat, light और इलेक्ट्रिसिटी। यानी जो एनर्जी है वो बहुत सारे फॉर्म्स में आप अब्जॉर्ब कर सकते हो, हीट के फॉर्म में, लाइट के फॉर्म में, इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में आप अब्जॉर्ब कर सकते हो। और वो किस लिए यूज होती है, रिएक्टेंट्स को ब्रेक डाउन करने के लिए। ऐसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, Endothermic रिएक्शन कहते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर आप रिएक्शन देखोगे तो वहाँ क्या बोला है, reaction in which energy is release, energy क्या हो रही है, रिलीज हो रही है, along with formation of product, यानी प्रोडक्ट फॉर्म होने के साथ साथ एनर्जी क्या हो रही है, रिलीज हो रही है। तो सबसे मेन डिफरेंस तो यही है, मेजर डिफरेंस, कि Exothermic रिएक्शन में एनर्जी रिलीज होती है, Endothermic में एनर्जी अब्सॉर्ब होती है। ये पहला डिफरेंस मिल गया। दूसरा पॉइंट हम देखें तो यहाँ पे क्या लिखा है, energy is taken from the surrounding, यानी जो एनर्जी है वो कहाँ से ली जा रही है, वो एनर्जी आपके सराउंडिंग से ली जा रही है। यहाँ पे आप देखो तो यहाँ लिखा है energy is released into the surrounding, यानी यहाँ पर एनर्जी सराउंडिंग में रिलीज होती है। पहले वाले केस में Endothermic में क्या हो रहा था, एनर्जी आप सराउंडिंग से ले रहे थे, Exothermic में आप एनर्जी सराउंडिंग में दे रहे हो, रिलीज कर रहे हो। ठीक है, थर्ड पॉइंट देखो यहाँ पर लिखा है these reaction are non spontaneous, और Exothermic के लिए लिखा है these reactions are spontaneous. अब स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस में डिफरेंस क्या होता है पहले इसको समझो आप। स्पॉन्टेनियस वर्ड का मतलब होता है बच्चों तुरंत जो चीज़ हो उसको बोलते हैं स्पॉन्टेनियस। ठीक है, तो अगर आपको पता हो कि जैसे मैं बोलूँ कि आपको चाय बनानी है, ठीक है, अब चाय बनाने के लिए आप क्या करोगे, तपेले में दूध, शक्कर, चाय पत्ती, पानी, अदरक, ये सारी चीज़ें डालोगे आप। अब ऐसा तो नहीं कि आपने ये डाला और गैस पे रखा और चाय तुरंत बन गई, उस प्रोसेस में टाइम लगता है, राइट, वो प्रोसेस तुरंत नहीं होती, प्रोसेस धीरे धीरे होती है। वैसे ही जो हमारी Endothermic रिएक्शंस हैं, जितनी भी जो भी हमारी Endothermic रिएक्शंस हैं, ये रिएक्शंस कैसी होती हैं, नॉन स्पॉन्टेनियस, यानी इनमें लगता है टाइम, इन रिएक्शन को करने में टाइम लगेगा, यानी जो एनर्जी ये अब्जॉर्ब कर रही है वो धीरे धीरे अब्जॉर्ब करेगी। चाय बनाना भी एक तरीके आप बोल सकते हो Endothermic रिएक्शन को, कि वहाँ पर भी हम एनर्जी बाहर से दे रहे हैं, चाय की तपेली उस एनर्जी को अब्जॉर्ब करके चाय को गर्म कर रही है धीरे धीरे, यानी ये जो प्रोसेस है कैसे होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस। जबकि जो Exothermic रिएक्शन होती है जिसमें एनर्जी रिलीज होती है वो आप कह सकते हो कि स्पॉन्टेनियस होती है। जैसे मैं बोलूँ कि बम फूटा, जैसे बम फूटता है उसकी सारी एनर्जी एक साथ रिलीज हो जाती है। ऐसा नहीं होता ना कि एनर्जी धीरे धीरे करके रिलीज होती है, एनर्जी एक साथ रिलीज होती है। अगर एनर्जी एक साथ रिलीज हो रही है यानी कि वो रिएक्शन कैसा है, Exothermic रिएक्शन है, और वो रिएक्शन कैसा होगा, स्पॉन्टेनियस होगा, जो तुरंत एनर्जी को रिलीज कर देता है। ठीक है, ये पॉइंट भी क्लियर हुआ आपको। अब लास्ट पॉइंट में आपको इनका रिएक्शन लिखना है। तो यहाँ पर हमने एक रिएक्शन लिया है कि कैल्शियम कार्बोनेट को अगर हम गर्म करते हैं तो वो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में डिवाइड हो जाता है। गर्म करने पे यानी हमने बाहर से एनर्जी दी, उसमें से CO2 gas release हो जाती है और जो बचता है वो क्या होता है हमारा कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि हमारा चूना। दूसरी तरफ रिएक्शन देखो, इसी चूने को अगर आप पानी में मिला दो तो चूना जैसे आप पानी में मिलाओगे, आपने देखा होगा या आप अपने मदर फादर को पूछना, वो आपको बताएंगे, क्योंकि आज के टाइम पे तो डिस्टेम्पर ये सब पेंट यूज होता है, बट पहले टाइम पे चूने से कलर किया जाता था। तो वहाँ उस टाइम पे लोगों ने देखा है कि चूने को जब पानी में डाला जाता है तो वो जो पानी है वो उबलने लगता है या गर्म होने लगता है। यानी वहाँ पर हमने कोई आग तो नहीं लगाया, हमने क्या किया, सिर्फ चूने को पानी में डाला और चूने को आपने जैसे ही पानी में डाला वो गर्म होने लगा, यानी वहाँ पर हीट क्या हुई, रिलीज हुई साथ साथ में, यानी वहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो बना ही बना, चूना जब पानी से मिलेगा तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, वो तो बना, साथ साथ में हीट भी क्या हुई, रिलीज हुई। ऐसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, Exothermic रिएक्शन। ठीक है, ये पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया आपको।